Bob the Builder.
हाँ भाई हाँ bob the builder नहीं, मगर bob कार्ड आ गया है। bob का premier credit card आ गया है, जो एक RuPay credit card है और ये मेरा सबसे पहला RuPay credit card है। इसका Unboxing तो नहीं कह सकते क्योंकि ये बॉक्स में नहीं आया, एनवलप में आया। इसकी हम अनपैकिंग करेंगे, आपको बताऊंगा कितनी लिमिट आई, क्या आई, फिर इसके फीचर बताऊंगा और एंड में आपको वो हैक बताऊंगा जिससे मैंने ये कार्ड को कार्ड टू कार्ड बेसिस कैसे अप्लाई किया। एक ज़बरदस्त उसमें एक छोटा सा है नुस्खा आपको बताने वाला। चैनल को SUBSCRIBE कर दो क्योंकि इस वीडियो की हम शुरुआत करने वाले हैं। तो चलो जल्दी से इसको अनपैक कर देते हैं दोस्तों। ये रही हमारी कैंची, इसे हम खोलेंगे ठीक तरीके से और ये जो है खुल गया है। ये अंदर एक रेड एनवलप है, bob कार्ड यानी bank of Baroda की तरफ से ये जो है आ गया है। ये देखो कुछ इस तरह से इसका welcome letter है और ये रहा हमारा, ओ हो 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 क्या बात है भाई, क्या बात है, दिखाऊं तो दोस्तों ये रहा हमारा bob का credit card. आप देख सकते हो, आप देख रहे हो नीचे यहाँ पे सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की जो है मुझे लिमिट यहाँ देखो आपको नज़र आएगा दी गई है। तो ये रहा हमारा bob कार्ड। तो पीछे से ये कार्ड जो है कुछ ऐसा दिखता है और सामने से ये कार्ड कुछ ऐसा दिखता है दोस्तों। अब चलिए बढ़ते हैं इस कार्ड के फीचर्स के बारे में और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपको बताने वाला हूँ, कार्ड टू कार्ड बेसिस पे कैसे आप हैक से ये कार्ड को अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों इस कार्ड की ज्वाइनिंग और एनुअल फी दोनों वन थाउजेंड रुपीज़ है। अगर मैंने अगले सिक्सटी डेज में टेन थाउजेंड रुपीज़ खर्च कर लिए तो मेरा जो ज्वाइनिंग फ़ी मुझे लग के आने वाला है अगले स्टेटमेंट में, यानी पहले स्टेटमेंट में, वो रिवर्स कर दिया जाएगा। और सिक्सटी डेज में अगर मैंने one lakh twenty thousand rupees spend कर लिए तो नेक्स्ट ईयर जो मुझे इसकी एनुअल यानी रिन्यूअल फ़ी लगेगी वो नहीं लगेगी। दोस्तों बात करते हैं इस कार्ड के रिवॉर्ड पॉइंट के बारे में। आपको मिलने वाले हैं फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट, मतलब ten reward point when you spend rupees hundred for travel, dining and international spend. On other categories आपको मिलते हैं two reward point for every hundred rupees that you spend, one reward point on hundred rupees spend at select merchant centres. On redeeming your reward point आपको वैल्यू मिलता है ट्वेंटी फाइव पैसे का on each reward point for cashback and other exciting offer जो इनके वेबसाइट पे चलते रहते हैं। दोस्तों इस कार्ड पे आपको मिलता है twenty four by seven concierge service, साथ ही साथ आपको मिलेगा one airport lounge access per quarter, तो मतलब साल में आपको चार डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस इस कार्ड पे मिल जाते हैं। दोस्तों इस कार्ड पे आपको मिलता है वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर। इस पे आपको मिलते हैं तीन free add on card member for your family member. शर्त यह है कि फैमिली मेंबर की एज होनी चाहिए एटीन एंड अबव। अब दोस्तों ये कार्ड मैंने लिया क्यों और ये मुझे कार्ड मिला कैसे? तो ऑब्वियसली मेरे पास एक भी RuPay credit card नहीं था, तो एक ऑब्वियसली मुझे चाहिए था ताकि मैं उसे लिंक करूँ UPI पे और उसे यूज़ करना शुरू करूँ। तो मैंने ये कार्ड को अप्लाई किया था अराउंड अप्रैल में, जून, हाँ मैंने अप्रैल में ये कार्ड को अप्लाई किया था और काफ़ी टाइम तक जो है दोस्तों एप्लीकेशन जो है प्रोसेस में ही बता रहा था। उनका मुझे मेल आया उसके पहले आपको बताता हूँ मैंने क्या किया। तो जब मैं एप्लीकेशन भर रहा था, मैं इनके वेबसाइट पे गया, सारे डिटेल मैंने डाल दिए। उन्होंने मुझसे कहा कि आपका आईटीआर इस पर अपलोड करो। अभी मेरा रिसेंट आईटीआर बना नहीं है, तो मैंने सोचा अब क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ। तो मैंने आईटीआर की जगह मैंने अपना कोटक महिंद्रा बैंक का credit card स्टेटमेंट अपलोड कर दिया। मैं जानता हूँ बॉब कार्ड आप मुझसे ये कहने वाले हो,
बड़ा हरामी हो बेटा।
Card to card process कर रहे हो आप, राइट। तो फिर मैंने अपना कोटक का जो है स्टेटमेंट अपलोड कर लिया और 40 डेज़ तक कुछ भी उनका रिप्लाई नहीं आया। मुझे लगा कि ये नहीं मिलने वाला है। फिर फाइनली एक उनका मेल आया कि आपने जो अपना कार्ड का स्टेटमेंट अपलोड किया है, उस कार्ड का हमको उसका फ्रंट और बैक जो है चाहिए। आप नंबर फर्स्ट ट्वेल्व डिजिट जो है कार्ड के आप मास्क आउट कर सकते हो, मगर लास्ट फोर डिजिट हमको चाहिए और उसका एक्सपायरी डेट भी चाहिए, ताकि हमें मालूम पड़े कि ये कार्ड वैलिड है या नहीं वैलिड है, कि आप कोई पुराना कार्ड है, किसी और का कार्ड, वट एवर, मतलब आप इनवैलिड कार्ड या एक्सपायर्ड कार्ड तो हमको नहीं चिटका रहे हो। तो मेल बाजी हुई, आप देख सकते हो स्क्रीन पे। उसके बाद फाइनली मैंने उन्हें अपना कोटक का कार्ड जो है भेजा। मैंने अपने फर्स्ट ट्वेल्व डिजिट को मास्क आउट कर लिया और लास्ट के फोर डिजिट और एक्सपायरी डेट मैंने रखा और फिर ये कार्ड जो है प्रोसेस हो गया। फिर भी आठ दस दिन तक कुछ वहाँ से आया नहीं और सडनली मुझे एक मैसेज आया या कार्ड हैज़ बीन अप्रूव्ड, और मैसेज आने के चार दिन के अंदर ये कार्ड मुझे डिलीवर हो गया। तो अगर आपको ये कार्ड चाहिए कार्ड टू कार्ड बेसिस पे आप जाके अप्लाई कर सकते हो। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको अपना कोई भी अच्छा कार्ड जो है, मतलब इसकी लिमिट अच्छी खासी है। अभी इसकी लिमिट मेरी जो है कोटक महिंद्रा की साढ़े पाँच लाख की थी, तो it worked. I think three lakh to four lakh के अबव कोई भी कार्ड चलना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। तो अगर आप इस कार्ड को अप्लाई करते हो कार्ड टू कार्ड बेसिस पे, जैसे मैंने किया एक हैक, आप I T R करके अपना कार्ड स्टेटमेंट अपलोड कर दो। अगर आपको कार्ड मिलता है तो मुझे ज़रूर आप जो है कमेंट बॉक्स में बताना। अब तक के लिए इतना ही दोस्तों, हम जल्द मिलेंगे एक दूसरे वीडियो में।